हे गाइस, आपके वैनिटी बॉक्स में इतना सामान होना चाहिए कि आप कोई भी तरह का मेकअप कर लें। आप चाहें तो डेली मेकअप करें और चाहें तो ब्राइडल मेकअप करें, पार्टी वेयर हो या कोई भी जो आपको कम ज़्यादा मेकअप करना है तो आप एक बार में कर सकते हैं। तो इसके लिए हमें ऑयल भी चाहिए और थोड़ी छोटी मोटी चीज़ें भी चाहिए। तो यहाँ पर है ये मेरे पास एक लैक्मे का आईलाइनर है, रोज़ वाटर है स्किन को हाइड्रेट करने के लिए, लिपस्टिक्स हैं, क्लेचर और हेयर पिंस भी हैं जो भी बहुत ज़रूरी होते हैं। आई लैश अगर आप लगाएँगे तो उसके लिए ग्लू भी होना चाहिए। लिपस्टिक यहाँ पर मैंने दो ली हैं, एक रेड कलर की, एक थोड़ी सी मरून कलर की। तो ये मेरे पास है लैक्मे की लिपस्टिक और ये है मेरे पास प्राइमर जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। उसके बाद में है फाउंडेशन, ये भी लैक्मे का है और ये नेचुरल फाउंडेशन है। और ये है मेरे पास कुछ ग्लिटर, तो ये सिल्वर कलर का ग्लिटर है, आप उसमें और भी ग्लिटर ऐड कर सकते हैं। ये है आइकॉनिक की आयल काजल जो आपको लगाना पसंद है। और ये है हमारे पास हाइलाइटर, तो ये न्यूड कलर्स हैं, इसमें काफ़ी सारे इसमें कलर हैं और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है फेस को एकदम ग्लोइंग बनाने के लिए। ये है मेरे पास फेस वॉश, तो आप कोई भी, ये D tan glowing face wash है, आप कोई भी फेस वॉश जो आपको सूट करता है वो ले सकते हैं। एक मॉइस्चराइजिंग क्रीम भी रखिए, तो ये है मेरे पास पॉन्ड्स की, एक मैंने कॉम भी रखा है, हेयर ब्रश रखिए, एक फेयर एंड लवली मैंने क्रीम भी रखी है कि अगर आप डेली में मेकअप करें तो फेयर एंड लवली क्रीम लगाकर मेकअप कर सकते हैं। ये इसका नाम है फेयर एंड ग्लो। एक हमारे पास है हाइलाइटर और, तो ये हमारे पास सिल्वर कलर का हाइलाइटर है, सिंगल कॉम्पैक्ट है ये, आप अलग से इसको यूज़ कर सकते हैं क्योंकि कभी-कभी होता है कि हमें सिर्फ एक ही हाइलाइटर यूज़ करना है। ये हमारे पास है कॉम्पैक्ट पाउडर, ये भी लैक्मे का है और आपको जो अच्छा लगता है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। ये सीसी लैक्मे पाउडर है, इसमें दो शेड होते हैं, एक मैट होता है, एक शिमरी होता है और आप अपनी स्किन के अकॉर्डिंग इसको ले सकते हैं। ये एक ब्लेंडर है जो बहुत ज़रूरी है, आई लैशेज़ हैं और आई लैशेज़ ग्लू भी, क्योंकि जब हम आई लैशेज़ चिपकाएंगे तो आई लैशेज़ ग्लू होना बहुत ज़रूरी होता है।
फिर है हमारे lip liner and eyebrow pencil, क्योंकि आईब्रो को आप जो ड्रॉ करेंगे तो उसमें और लिप्स, लिपस्टिक जब लगाएँगे तो उसके लिए लिप लाइनर ज़रूरी है। एक कंसीलर इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि स्किन अगर आपकी अनइवन है या उस पर पैचेस हैं या निशान हैं तो उनको अच्छे से हाइड करेगा। और अगर बहुत ही ज़्यादा निशान है, आपके कत्थई निशान है या डार्क पर्पल निशान है तो उसके लिए आप एक करेक्टर पैलेट भी ज़रूर रखें। तो जब हम किसी पार्टी में जाते हैं तो हमारे लिए कंसीलर बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि उसमें हम थोड़ा हैवी मेकअप करते हैं। तो ये कंसीलर अच्छा है। एक हमें चाहिए आई शेडो पैलेट जिसमें हमारे पास नॉर्मली इतने कलर हों जो हम यूज़ करते हैं। तो हम, हमारे पास ये है, इसमें देखिए रेड के कई शेड्स हैं और न्यूड शेड भी हैं, वाइट भी है, सिल्वर भी है। तो ये एक बहुत छोटा सा कॉम्पैक्ट आई शेडो पैलेट है, आप इसको पर्स में भी कैरी कर सकते हैं। एक है ये मेरे पास फाउंडेशन, अगर आप लैक्मे का फाउंडेशन कम यूज़ करें तो आप ये वाला फुल कवरेज फाउंडेशन भी यूज़ कर सकते हैं और ये वाटर प्रूफ है, वो वाटर प्रूफ नहीं होता है। तो अगर आपको हैवी मेकअप करना है तो आप एक वाटर प्रूफ फाउंडेशन ज़रूर रखें। तो इस तरह से आप अपने मेकअप किट में काफ़ी सारा सामान रख सकते हैं। कुछ पिंस भी रखें, क्लेचर रखें और उसमें आप हेयर क्लिप या आप ब्रशेज़ ये भी ऐड रखें क्योंकि मेकअप बिना ब्रशेज़ के नहीं होगा। तो इस तरह से आप अपने मेकअप किट को कंप्लीट कर सकते हैं और लगभग इतना सामान होना चाहिए जो बहुत ज़्यादा महँगा भी ना हो और आपका मेकअप कंप्लीट हो जाए। और आपको मार्केट में आप पार्लर जाते हैं तो आपको बहुत हैवी पैसे वेस्ट करना पड़ता है एक हल्के से मेकअप के लिए। तो आप घर पर ही मेकअप कर सकते हैं इन सारे प्रोडक्ट को यूज़ करके, क्योंकि आप घर पर मेकअप करेंगे तो आप पार्टी ओकेशन के अकॉर्डिंग अपना हल्का या डार्क, हैवी या लाइट मेकअप कर सकते हैं, क्योंकि हमें अपने फेस के अकॉर्डिंग ही मेकअप को करना चाहिए, दूसरों की देखा देखी नहीं करना चाहिए। तो ये काफ़ी सारे प्रोडक्ट ऐसे हैं जो आपके मेकअप किट में हमेशा होने चाहिए और आप जब इतना मेकअप किट में सामान रखेंगे तो आपका मेकअप एकदम बढ़िया आएगा, कंप्लीट हो जाएगा और बहुत ही सस्ते में हो जाएगा। और ये मेकअप जो प्रोडक्ट हैं काफ़ी टाइम तक आप इनको यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा नहीं है कि एक बार यूज़ करें और उसको थ्रो करना है, क्योंकि एक बार हम मेकअप जब सामान लेते हैं तो सोच समझ कर ही लेना चाहिए और अपने स्किन और अपने फेस के अकॉर्डिंग ही लेना चाहिए, कौन सा शेड हमें अच्छा रहेगा और कौन सा प्रोडक्ट हमारे स्किन पर सूट करेगा। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर कीजिए और कमेंट्स में बताइए।